नमस्कार, मैं राकेश शिवानी अश्टो चैलल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ तो मेरी आज उसी सीरीज का जिसमें मैं बता रहा था आपको कोई कुडली कैसे देखें जब भी कोई कुडली आपके पास आती है तो how to start with, क्या देखना चाहिए उसके अंदर, कैसे start करना चाहिए, कैसे credit करना चाहिए वो में एक सीरीज बनाई थी मैंने इसके दो पार्टस में हो चोके है तो मैंने उसमें पहले दो पार्ट में जो normally आपको बताया था वो यहीं बताया था कि जब भी कोई कुंडली आपके पास आए तो उसका लगन देखना चाहिए लगन की करिटरिस्टिक यादा आप पो होनी चाहिए जिससे कि आप बता सकें कि किस तरह का मनुश्य है या किस तरह का इनसान है आपको उसकी चंदर देखना चाहिए चंदर माप टीडित तो नहीं है उससे उसकी मांसिक इस्तिति का मालूम चलता है इसी परकार से आपको बाकी जो ग्रहे हैं उसके अंदर वो देखना जरूरी है कि जो ग्रहे उस कुंडली में हैं उसकी कुंडली में वो कैसे हैं, वो केंदर ने बैठे हैं, त्रिकोर्ने बैठे हैं, कहां बैठे हैं, बली हैं या नहीं हैं, कैसे बली होते हैं, कैसे निर्बल होते हैं, वो भी मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया है, तो मैं बसाब से यही चाहूंगा कि अगर आपने वो वीडियो ना दे नहीं चाहिए उन चीजों के अलावा तो कुंडली के अंदर सबसे एक important चीज ये भी है कि आप ये देखिए कि उस वक्ट जब चातक का जन्म हुआ था तो कौन सी दशा चल रही थी देखे जन्म की दशा जो होती है बहुत important होती है अगर जन्म की दशा किसी को सही मिले अच्छी मिले तो उस case में उस इंसान की परवरिश बहुत ठीक होती है उसकी नर्चरिंग ठीक होती है और दशा अगर अच्छी ना हो तो उसकी नर्चरिंग में problem आती है उसकी education में problem आती है और मतलब smooth life नहीं चलती उसकी तो जरूरी है ये कि बच्छपन उसक कैसा गुजरा है क्योंकि बच्छपन में अगर अच्छी नीव पढ़ जाए अच्छी foundation पढ़ जाए तो इंसान तर्की करता है आगे जीवन में तो इसलिए ये देखना जरूरी है कि बच्छपन के समय जब जाटक पैदा हुआ तो उससे कौन सी धशा मिली अंतर धशा मिली है उसके पास स्वामित उ है छे आठ और बारे भावो का या अशुब भावो का स्वामित उसके पास है या वह निर्बल है बहुत वीक है, बहुत पिडित है, पाप कतली दोश में है, या वो अशुब ग्रहों से द्रस्ट है, अशुब ग्रहों से युक्त है, अशुब ग्रह मींस नसर की अशुब ग्रह है, जो भी होते हैं आपके, मंगल, सूर्य, शनी, राहुकेतू, तो उस केस में जो दशा है, वो अच्छे नहीं होती, उसके अंदर आपकी नर्चरिंग ठीक नहीं हो पाती, आपके चीजों में रुकावटे आती हैं, आपके एजुकेशन में, पारन, बोशन में, इन सब चीजों में रुकावटे आती हैं, और यदि वो ही दशा आपको एक इसी ऐसे ग्रह की मिल जा में जो भी चीछे की आपको दी जाती है या जो भी नर्शरिंग आपकी होती है वो बहुत स्मू़त तरीके से होती है और लाइफ उसमें बहुत हची चलती है और foundation जो लाइफ की है स्टार्ट ओएसी पर जाती है कि आगे जाके आप प्रग्रेस करते जाते हैं नर्चरिंग उसकी बहुत अच्छे होई है तो मान लीजिए कि उसकी कुंड़ी आगे भी बहुत अच्छी होने वाली है इसके बाद दूसरे चीह आती है तो हमने दशा देखा कि दशा कौन से चल रही थी उसके उपर फिर हमें देखना है कि existing दशा क्या है मतलब जो अभी द है जिसके पास चटे आठ बारवे का सौमितु है या आशुग ग्रहों का सौमितु है तो जाहिर है कि उसको कोई ने कोई problem हो रही होगी तब ही वो आपके पास आया है तब ही आप से discuss करने आया है तो दशा देखनी बहुत जरूरी है कि जब भी कोई जातक आपके पास आए तो पहले तो जन्म की दशा देखें उसके बाद वो दशा देखें कि आज कौन सी दशा चल रही है क्योंगि कोई भी इनसान अगर आपके पास आता है तो जरूर कोई ने कोई problem उसे होती है कोई ने कोई दिक्कत उसे होती तब ही वो इनसान आपके पास आता है तो इसलिए वो देख लेना जरूरी है कि किस ग्रह की दशा चल रही है और वो ग्रह ऑस कुनडली में कैसा है अच्छा है या बुरा है नेगटिफल देने वाला है या पॉस्टिफल देने वाला है तो वो बहुत डिपेंड करता है उसके बाद कम्बिनेशन अफ गोड एनिविल हाउसे इसमें क्या चीज़ होती है कि देखें जितने मी केंदर त्रिकोन के भाव होते है आप मतना यह लगा लीजिए केंदर के भाव केंदर वाले भाव हो गए त्रिकोन वाले भाव हो गए या आपके दो और ग्यारा धनलाब वाला भाव हो गया धन वाला हो गया इनके स्वामी अगर साथ बैठे हों कम्बिनेशन हो इनके लॉड्स का यानि 1, 4, 7, 10, 5, 9, 2, 11 इन हाउसिस के स्वामी का लॉड्स का कम्बिनेशन आपस में हो तो वो धन योग कारख होता है उससे आदमी को वेल्थ मिलती है प्रॉस्परिटी मिलती है और दूसरा हमसे ग्रुप में बठ लेते हैं एक ग्रुप 1 हो गया जो कि ये हो गया के लित्रिकोन और 2 और 11 के स्वामी ग्रुप 2 हो गया जिसमें हमारे आगे 3, 6, 8 और 12 इनके लौड इन भावों के लौड तो इन भावों के लौड से इनका कंबिनेशन नहीं होना चाहिए अगर ग्रुप 2 से ग्रुप 1 का कंबिनेशन होगा तो वो अच्छा नहीं माने जाता है उसमें धन वगरा का हानी मानी जाती है ग्रूप वन का आपस में, ग्रूप वन के में जो ग्रहे आते हैं 1, 4, 7, 10, 2, 11, 5, 9 इनका आपस में combination हो तो बहुत अच्छा होता है इसी प्रकार इन ग्रहों का अगर आपस में combination हो 3, 6, 8, 12 के houses के lot का अगर आपस में combination है तो विप्रीत राज्यों भी बन जाता है इसी प्रकार इन ग्रहों का अगर इसी ग्रूप के अंदर आपस में अपनी राज्यों को चेंज करता है तो अच्छा नहीं है तो यह ध्याद देनी जरूरी है कि ग्रूप वन और ग्रूप टूप में दो में हमने अपने ग्रहों को बाट लिया ग्रूप वन में वो जो केंदर त्रिकोन और लाब और ग्यारा धनभाव के स्वामी है ग्रूप टू में वो जो तीन, छे, आठ, बारा के स्वामी है तो यह ध्यान अपना है कि ग्रूप टू का ग्रूप टू से ही कब मिलेशन हो ग्रहों का तो अच्छा group 1 का group 1 से हो तो बहुत अच्छा group 1 का group 2 से नहीं होना चाहिए group 2 का group 1 से नहीं होना चाहिए उसके बाद आता है planets in their own house और respecting their own house इसका क्या मतलब है ये बहुत important है कि आपको ये देखना चाहिए कि कौन-कौन से ऐसे houses है या जहां पे उनका लौड वहीं बैठा हुआ है या उसका लौड वहाँ पर द्रस्टी डाल रहा है आपको समझने के लिए बनाएता हूँ जैसे मैं ये कुनली बनाता हूँ यहाँ पर इसको आप देखिए ये कुनली है मेश लगन की कुनली हम लोग बना लिते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, तस, क्यार, बनाता ये मेश लगन की कुनली है अब मान लिया आपका सूर्य ये दिखते हैं कौन सा भाव ऐसा है सपोस कीजिए कि आपका सूर्य ही मैठा हुआ है तो ये वाला भाव आपका बहुत स्ट्रॉम हो गया क्योंकि सूर्य यहां पर बैठा हुआ है जब ग्रहे अपने ही भाव में बैठेगा जब स्वामी ग्रहे जो लॉड है ग्रहे भाव का वो अपने ही भाव में बैठेगा तो भाव बहुत strong होजाता है सूर्य इहाँ ना बैटा हो सूर्य इहाँ बैटा हो तो भी यह बहुत strong हो जाएगा क्योंकि सूर्य की direct द्रस्टी हैं सके उपर सेवन तो सीधिसी बात है कोई भी ग्रह, कोई भी भाव अपने स्वामी से युथ हो स्वामी उसे बैठा हो या द्रस्ट हो या स्वामी उसको देख रहा हो तो भाव बहुत बली हो जाता है तो कुड्ली में फिर ये भी देखना चाहिए कि कौन से ऐसे भाव है जिन में उनका लौड वहीं बैठा हुआ है या जिनको उनका लौट देख रहा है तो वो बहुत बली हो जाते है इसका क्या यूज है मैं आगे आपको बताने जा रहा हूं तो जिन में फिर आपको देखना है ownership of a good and bad house ownership of good and bad house अब होता क्या है कि suppose कीजिए कि जैसे आपको बेक्जाम्पल दू यहां पर कि इस कुडली को हम लोग किसी और लगनी कुडली को बना लेते हैं इसमें आपको idea नहीं हो पाएगा यह यही देख लेते हैं जैसे यह आपका है यह आपका है ninth house ninth house और एक आपका है twelfth house यह रहा तो यह जुपिटर के पास है ब्रस्पती के पास है यह दोनों houses तो जुपिटर में अगर आप देखें तो 6812 यह तीन number house अच्छे नहीं कह जाते इसका मतलब जुपिटर के पास एक तो house ऐसा है nine house जो कि बहुत अच्छा माना जाता है एक house है जो अच्छा नहीं माना जाता जिनको अशो भास बोलते हैं दुस्त भाव बोलते हैं छे-ाट बारे को तो ब्रस्पती के result कैसे होगे बता आपको यह भी देखना जरूरी है कि कैसे result को हम specify करेंगे देखिए इसमें दो बाते होती है पहली बात तो यह कि ग्रह की जिस भाव में मूल तरिकोन राशी होती है ग्रह की जो मूल तरिकोन राशी होती है वो जिस भाव में होती है वो भाव के result जादा मिलते हैं दूसरे के मुकाबले जैसे जुपिटर की जो मूल तरिकोन राशी होती है वो होती है धनू सागिटेरियस धनू इसकी नाइंत भाव में है तो इसका मतलब यह है कि इसके नाइंत भाव के रिजल्ट अच्छे मिलेंगे यारि धर्म में वरद्दी होगी पिता का सुख बहुत अच्छा रहेगा सत्मार्क पर चलेगा तो मतलब यह जो इसके रिजल्ट है यह बहुत अच्छे मिलेगे बारे के रिजल्ट थोड़ें कम मिलेगे अल्टी-बेटी रिजल्ट तो जुपिटर ने बारे बाव करने है लेकिन होगा क्या क्योंकि इसकी मूलतर कोन राशी हा बैठी हुई है तो व्याय इसका अच्छे कारियों पर व्याय होगा expenditure इसका अच्छे कारियों पर होगा विकार का expenditure वो नहीं करेगा तो कहने का मतलब यह है कि जब भी कोई ग्रह ऐसा होता है जिसकी एक राशी किसी अशुब भाव में चली गी हो लेकिं दूसी राशी उसकी त्रिकोन में हो तो वो भाव वो ग्रह शुब माने जाता है तो इसलिए ये भी देखना जरूरी है और दूसरी सीजिए कि ग्रह की मूल त्रिकोन राशी कहा है जिन ग्रहों की दो-दो राशी होती है सुर्य चंदर को छोड़के सभी ग्रहों की दो-दो राशी होती है तो उनकी दियान देना चीए कौन सी राशी है उनकी मूल त्रिकोन राशी कौन से भाव में है तो आपको उसके ज्यादा फल डॉमिनेंटली मिलते है जो मूल त्रिकोन राशी जहां पर होती है हाउस के रिजल्ट को कैसे बताना है तो वो एक बहुत important चीज होती है जिसको मैं आपको आने वाले next वीडियो में बताऊंगा तो मैंने अब ही आपको जो बताया है कि जब भी किसी जादा की जनम कुंड़ी आए तो आप ये देखना ना भूलें कि उसकी लगन कैसा है उसका लगनेश कैसा है उससे उसका फिजिकल या उसका व्यक्तित्व मालूम चलता है उसकी चंदर राशी कैसी है उसका चंदर कैसा है पिड़ी तो नहीं है उससे उसकी मानसिक स्थिति का मालूम चलता है आप उसका बुद्ध भी चेक कर सकते हैं बुद्ध से उसकी बुद्धी का मालूम चलता है उसके बाद आप देख सकते हैं कि कौन से गर है त्रिकौन के स्वामी कहां बैटे हैं केंद्र के स्वामी कहां बैटे हैं अगर त्रिकोन के स्वामी अच्छी जगे प्लेस होंगे तो अच्छा रिट करेंगे। तो त्रिकोन के स्वामी या केंदर के स्वामी केंदर में हो या त्रिकोन में हो तो वो बहुत अच्छा रहता है तो वो देखना भी जरूरी है कि कौन से वाग जो केंदर त्रिकोन के स्वामी है वो कहां बैटे है या च्छे आट बारे के स्वामी है वो कहां बैटे है आपको ये भी देखना जरूरी है कि ग्रह कौन सा बली है, कौन सा लेरबल है, वो मैंने डिकाइड कैसे करते हैं, वो आपको मैंने बताया कि कैसे ग्रह बली देखते हैं, कैसे नहीं देखते हैं, उससे पीछे की वीडियो में वो रखा हूँ, इसके अंदर बना हुआ है, तो आप उ कि उसकी जो nurturing है वो बहुत अच्छी होगी उसकी foundation बहुत strong रही होगी और आगे जाके भी वो तरक्की करेगा फिर देखना चीए कि उस पर existing दशा कौन सी है आज की date में जिसकी वेश से वो आपके पास आया है कोई न कोई प्रॉब्लम उसको है तो आज की देश में डशा चाह